बद्रीनाथ धाम के कपाट आगामी 19 नवंबर को शीतकाल के लिए बंद कर दिए जाएँगे। कपाट बंद करने से पहले होने वाली पंच पूजाओं की प्रक्रिया जारी है। इसके तहत आज खड़ग पुस्तक की पूजा और वेद ऋचाओं का वाचन बंद कर दिया गया है। वहीं इससे पहले बद्रीनाथ मंदिर के निचले हिस्से में अलकनंदा नदी और तप्त कुंड के पास स्थित भगवान आदि केदारेश्वर महादेव मंदिर और आदि गुरु शंकराचार्य मंदिर के कपाट मंत्रोच्चारण के साथ शीतकाल के लिए बंद कर दिए गए। कल अठारह नवंबर को लक्ष्मी पूजा के बाद भगवान नारायण के साथ गर्भगृह में विराजमान होने के लिए मां लक्ष्मी का आह्वान किया जाएगा, जबकि पाँचवें दिन यानी 19 नवंबर को श्री बद्री विशाल के मंदिर के कपाट अपराह्न तीन बजकर पैंतीस मिनट पर बंद कर दिए जाएँगे।
भगवान बद्री विशाल के कपाट बंद होने की पारंपरिक पूजाएँ जो पंच पूजाएँ के रूप में मनाई जाती हैं, विगत 15 तारीख से शुरू की जा चुकी हैं। 18 तारीख को माता लक्ष्मी की पूजा की जाएगी और 19 तारीख को माता लक्ष्मी जी को भगवान बद्री विशाल के गर्भगृह में स्थापित कर दिया जाएगा। और इसी के साथ भगवान बद्री विशाल का चल विग्रह और कुबेर जी की मूर्ति को पांडुकेश्वर के लिए रवाना कर दिया जाएगा तथा भगवान बद्री विशाल जी के कपाट तीन बज के पैंतीस मिनट के पर इस वर्ष के लिए बंद कर दिए जाएँगे।
इस बीच बद्रीनाथ धाम में कपाट खुलने के बाद से 16 नवंबर तक पहुँचने वाले श्रद्धालुओं की संख्या सत्रह लाख पिछहत्तर हजार के पार पहुँच गई है। 16 नवंबर शाम तक चारधाम पहुँचे संपूर्ण तीर्थयात्रियों की संख्या चवालीस लाख उन्नीस हजार चार सौ दो रही। इस बीच बद्रीनाथ में बर्फबारी के बाद सर्दी बढ़ी है, लेकिन बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग सुचारू है। वहीं द्वितीय केदार श्री मध्य महेश्वर के कपाट कल 18 नवंबर को शीतकाल के लिए बंद होंगे।